आइए दर्शकों, सुनते हैं प्रेम कहानी, कॉलेज का प्यार। एक शहर में दो दोस्त रहते थे। उनका नाम रघुवीर और सुप्रिया था। ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। बचपन से एक दूसरे के साथ रहते थे। रघुवीर बहुत आलसी होता है। रघुवीर कभी अपना काम टाइम पर नहीं करता, सारे काम सुप्रिया से करवाता था। सुप्रिया कर भी देती थी। रघुवीर को गाने सुनना और गेम खेलना बहुत पसंद था और सुप्रिया पढ़ाई में बहुत होशियार होती है। सुप्रिया को पढ़ाई करना और रघुवीर से बातें करना पसंद था। इन दोनों के बीच कोई नहीं आता था, सब रघुवीर से डरते थे। ऐसे ही समय बीतता है और दोनों बड़े हो जाते हैं। रघुवीर के अंदर कोई सुधार न होता देख के रघुवीर के मम्मी पापा को बहुत चिंता रहती थी। डांटने पर सुप्रिया हर बार रघुवीर को बचा लेती थी, पर यह कब तक चलता। दोनों कॉलेज आ गए थे। रघुवीर एक क्लास पीछे था सुप्रिया से, क्योंकि रघुवीर फेल हो गया था। रघुवीर के पापा ने रघुवीर को बहुत सुनाया और रघुवीर कुछ नहीं बोलता, चुपचाप अपने रूम में चला जाता था। उतने में सुप्रिया आ जाती है और रघुवीर के पापा सुप्रिया से कहते हैं, बेटा अब तू ही इसे समझा। तब सुप्रिया रघुवीर के पास जाती है और रघुवीर को पढ़ाई करने के लिए बोलती है। सुप्रिया रघुवीर को कहती है, आगे तुमने पढ़ाई नहीं की तो मैं तेरी कोई हेल्प नहीं कर सकती। रघुवीर बहुत सीरियस हो गया था। पापा ने बहुत गुस्सा किया आज रघुवीर पर। रघुवीर ने सुप्रिया से कहा, यार मुझसे नहीं होती पढ़ाई। सुप्रिया कहती है, मैं तेरी हेल्प करूंगी, हम दोनों साथ में पढ़ाई करेंगे। तो रघुवीर मान जाता है और हर रोज दोनों पढ़ाई करते। सुप्रिया रघुवीर को पढ़ाई में पूरी मदद करती। अब रघुवीर का मन ना होने पर भी सुप्रिया के साथ पढ़ाई करता, क्योंकि रघुवीर कभी सुप्रिया का दिल नहीं दुखाना चाहता था। सुप्रिया रघुवीर को बहुत पसंद करती है बचपन से ही, पर कभी कहती नहीं है और रघुवीर भी सुप्रिया को बहुत पसंद करता है। बचपन से दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, पर कभी एक दूसरे से नहीं कहते। दोनों डरते हैं कहीं हमारी दोस्ती खत्म ना हो जाए और एक दूसरे से दूर ना हो जाए। पर रघुवीर की मम्मी कभी कभी सुप्रिया को कहती रहती है, बेटा तू ही रघुवीर का ख्याल रख सकती है, तू मेरे रघुवीर से शादी कर ले, इस पागल को तेरे अलावा कोई नहीं समझा सकता है। रघुवीर तेरे अलावा किसी और की नहीं सुनता। रघुवीर की मम्मी सुप्रिया को पसंद करती है। सुप्रिया को शर्मा जाती है। रघुवीर की मम्मी कहती है, हर रोज रघुवीर के पापा रघुवीर पर गुस्सा करते हैं। इतना सुनकर के सुप्रिया अपने घर चली जाती है, क्योंकि रघुवीर घर पर नहीं होता, अपने पापा के साथ कहीं गया होता है। किसी काम से एक दिन कॉलेज की तरफ से घूमने ले जाया जा रहा था। सुप्रिया रघुवीर से कहती है, हमें भी घूमने के लिए जाना है। तो रघुवीर कहता है, हाँ क्यों नहीं। सुप्रिया रघुवीर और सुप्रिया दोनों का नाम लिखवा देती है।
दोनों अपने घर पर कहते हैं जाने के लिए, पर रघुवीर के पापा नहीं जाने देते रघुवीर को। उसके पापा डांटने लगते हैं, कोई काम अच्छे से करता है क्या जो ये कही जाए, पढ़ाई पर ध्यान तो है नहीं। तभी सुप्रिया आ जाती है और रघुवीर के पापा से कहती है, अंकल रघुवीर को मैं पढ़ाती हूँ और रघुवीर पढ़ाई पर अच्छे से ध्यान देने लगा है। आप रघुवीर को मेरे साथ जाने दो, अब रघुवीर कभी फेल नहीं होगा, मुझे यकीन है। सुप्रिया की बात सुनने के बाद रघुवीर के पापा राजी हो जाते हैं। सुप्रिया रघुवीर के पास जाती है और कहती है, सुबह जल्दी उठ जाना, ठीक है। फिर दोनों जाने के लिए तैयारी करने लगते हैं। अगले दिन सुबह सब जाने के लिए तैयार थे, पर रघुवीर को लेट करने की बीमारी होती है। तभी सुप्रिया तैयार होकर आ जाती है रघुवीर के घर पर। रघुवीर अभी तक सो रहा होता है। सुप्रिया कहती है, रघुवीर कहाँ है? रघुवीर की मम्मी कहती है, रघुवीर सो रहा है। सुप्रिया कहती है, अभी तक सो रहा है। इतना कहे कि सुप्रिया रघुवीर के रूम में चली जाती है और रघुवीर को उठाने लगती है। रघुवीर कहता है, कुछ देर और सोने दे यार। सुप्रिया कहती है, नहीं, हम दोनों लेट हो जाएंगे। फिर रघुवीर उठ जाता है और जल्दी से तैयार होने लगता है, क्योंकि रघुवीर सुप्रिया का हर कहना मानता है और जल्दी कॉलेज की ओर जाते हैं। दोनों कुछ ही टाइम बाद कॉलेज पहुंच जाते हैं। कुछ देर और लेट करते तो सब निकल जाते। सुप्रिया रघुवीर को मारने लगती है क्योंकि सब बस में बैठ गए थे, सिर्फ रघुवीर और सुप्रिया का ही इंतजार कर रहे थे। दोनों भी जल्दी से बस में बैठे जाते हैं, सब मौज मस्ती करते हैं और गाना गाते हैं। रघुवीर और सुप्रिया को सबसे पीछे की सीट मिलती है। लेट होने की वजह से सुप्रिया रघुवीर पर गुस्सा करती है, आज तेरी वजह से बस छूट जाती ना। तब रघुवीर कहता है, यार सॉरी। सुप्रिया मान जाती है और बातें करने लगती है। सुप्रिया को नींद आने लगती है और रघुवीर अपने फोन से गाने सुन रहा होता है। सुप्रिया खिड़की के पास ही बैठी होती है और खिड़की पर सर रख के सो जाती है। जैसे जैसे बस हिलती है वैसे वैसे बार बार सुप्रिया उठ जाती है। तब रघुवीर देख लेता है और अपने कंधे पर सुप्रिया का सर रख देता है। सुप्रिया रघुवीर के कंधे पर ही सो जाती है। तभी अचानक बस ब्रेक मारती है तो सुप्रिया रघुवीर को कस के पकड़ लेती है और रघुवीर को बहुत अच्छा लगता है। रघुवीर भी अपना हाथ सुप्रिया के कमर पर रख लेता है और दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। सुप्रिया नींद में रघुवीर के गले के पास ही सुप्रिया के लिप्स लगने लगते हैं। तभी रघुवीर को कुछ कुछ होने लगता है। रघुवीर सुप्रिया को कस के पकड़ लेता है, सुप्रिया भी रघुवीर को पकड़ लेती है। ना जाने क्या होता दोनों को। रघुवीर भी अपने आप को संभाल नहीं सका, सुप्रिया इतना करीब आ गई थी। सुप्रिया और रघुवीर के लिप्स दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं और रघुवीर सुप्रिया को किश करने लगता है और सुप्रिया भी साथ देती है।
दोनों एक दूसरे में खो जाते हैं। सुप्रिया को रघुवीर प्यार से अपनी ओर खींच लेता है और दोनों एक दूसरे को किश करते रहते हैं। तभी अचानक बस रुक जाती है और रघुवीर दूर हो जाता है। तभी सुप्रिया रघुवीर को अपनी ओर करती है, पर रघुवीर कहता नहीं, फिर सुप्रिया भी दूर हो जाती है। अब दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। रघुवीर कहता है, सॉरी वो सुप्रिया, पता नहीं क्या हुआ। रघुवीर डरने लगता है, पर सुप्रिया रघुवीर के बोलने से पहले ही रघुवीर के लिप्स पर अपनी उंगली रख देती है और कहती है, जो हुआ अच्छा हुआ, मुझे अच्छा लगा। बस फिर से चलने लगती है। सुप्रिया रघुवीर से कहती है, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ रघुवीर। काफी टाइम से रघुवीर भी सुप्रिया को पसंद करता था। रघुवीर भी कहता है, मैं भी बहुत प्यार करता हूँ सुप्रिया, पर हमारी दोस्ती खराब ना हो इसलिए कभी कहा नहीं। फिर दोनों गले लग जाते हैं। दोस्ती प्यार में बदल गई। दोनों बातें करने लगते हैं, कब और कैसे हुआ दोनों को प्यार, ये बताने लगते हैं। तभी एक होटल के पास बस रुकती है और सब अपना सामान लेकर होटल में जाते हैं। अपने अपने रूम लेने के लिए सुप्रिया और रघुवीर भी होटल में जाते हैं। तब सुप्रिया रघुवीर से कहती है, एक रूम ले लेना, मुझे तुम्हारे साथ रहना है। रघुवीर कहता, ठीक है। रघुवीर एक ही रूम लेता है। लंबा सफर था तो रात को होटल में ही रुकते हैं सभी। सुप्रिया और रघुवीर अपना अपना सामान लेके रूम में चले जाते हैं। रूम बहुत शानदार होता है। सुप्रिया जाते ही नहाने चली जाती है और रघुवीर बैठा रहता है, अपने मोबाइल में गेम खेलने लगता है। तभी सुप्रिया आ जाती है। रघुवीर सुप्रिया को देखते ही रह जाता है। सुप्रिया रघुवीर के पास आ जाती है और कहती है, क्या हुआ? तो रघुवीर कहता, तुम बहुत सुंदर दिख रही हो। सुप्रिया शर्माते हुए कहती है, मैं तो सुंदर ही हूँ, जाओ नहाने लो। और फिर रघुवीर भी चला जाता है नहाने। रघुवीर नहाकर बाहर निकलता है और वो टॉवल में ही बाहर आ जाता है। रघुवीर भूल गया कि सुप्रिया भी उसके साथ है। सुप्रिया रघुवीर को देखने लगती है और रघुवीर के पास आ जाती है और रघुवीर को गले लगा लेती है। रघुवीर भी गले लगा लेता है सुप्रिया को। दोनों एक दूसरे को किश करने लगते हैं। रघुवीर कहता है, सुप्रिया क्या ये सही है? सुप्रिया कहती है, जो भी हो रहा सब सही हो रहा रघुवीर, आज तुम मुझे अपना बना लो, बहुत दिनों के बाद मुझे मेरा प्यार मिला है। इतना सुनते ही रघुवीर सुप्रिया को गोदी में उठा लेता है और बेड पर लिटा देता है। दोनों प्यार करने लगते हैं। दोनों सब कुछ भूल जाते हैं एक दूसरे में। रघुवीर सुप्रिया को किश करता है पैरों से लेकर ऊपर तक। सुप्रिया को बहुत अच्छा लगता है। सुप्रिया रघुवीर को अपने ऊपर खींच लेती है और दोनों किश करने लगते हैं। सब कुछ भूलकर प्यार करने लगते हैं। फिर दोनों सो जाते हैं। सुबह हो जाती है। सुप्रिया उठ के अपने कपड़े पहनने लगती है और फिर रघुवीर को भी उठा देती है। प्यार की आग दोनों तरफ बराबर लग चुकी थी, पर एक रात साथ बिताने के बाद भी सुबह दोनों काफी समय तक शांत बैठे रहते हैं।
तभी सुप्रिया की आवाज़ रघुवीर के कानों में गूंजती है। कहती है, मैं अब तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। रघुवीर को लगा जैसे कि वो अभी तक सपना देख रहा था और अचानक उसका सपना सच हो गया। रघुवीर भी कहता है, मैं भी नहीं रह सकता तुम्हारे बिना। दोनों एक साथ रहने का फैसला करते हैं और अपने मम्मी पापा को कहना चाहते हैं शादी की बात करने के लिए। सुप्रिया कहती है, हम आगे नहीं जाएँगे, हम यहीं से ही घर चलते हैं। अब दोनों एक दूसरे के बिना एक पल भी नहीं रह सकते और दूसरी गाड़ी बुक करके अपने अपने घर चले जाते हैं। घर जाते ही दोनों अपने मम्मी पापा से बात करने लगते हैं। दोनों की फैमिली एक दूसरे को जानती है तो मना नहीं करती। तभी सुप्रिया का कॉल आता है और रघुवीर भी सुप्रिया को कॉल करने वाला था। फोन पर सुप्रिया बोली, हेलो। रघुवीर बोला, हेलो सुप्रिया, मैं अब तुझे कॉल करने वाला था। सुप्रिया बोली, चल झूठे। रघुवीर बोला, नहीं सच। सुप्रिया बोली, छोड़, मेरे मम्मी पापा ने हम दोनों की शादी के लिए हाँ कह दी है। रघुवीर बोला, मेरे भी मम्मी पापा मान गए और शाम को अपने मम्मी पापा के साथ तुम्हारे घर आ रहा हूँ। सुप्रिया बोली, जल्दी आना, मैं इंतजार करूंगी। फिर फोन रख देते हैं। दोनों बहुत खुश होते हैं। रिया अपने मम्मी पापा को बताती है कि रघुवीर के मम्मी पापा आने वाले हैं शाम को और तैयारी करने लगती है। टाइम कब बीत जाता है पता ही नहीं चलता। सुप्रिया तैयार होने लगती है। शाम होते ही रघुवीर अपने मम्मी पापा के साथ सुप्रिया के घर पहुंच जाता है। सुप्रिया के घर जाते ही सबको नमस्ते करते हैं। दोनों परिवार बातें करते हैं और खुश होते हैं और एक दूसरे का मुंह मीठा कराते हैं और जल्दी ही दोनों को एक करने की सोचते हैं और पंडित को बुलाकर शादी की तारीख फिक्स करने लगते हैं। सुप्रिया और रघुवीर दोनों बहुत खुश होते हैं। बहुत जल्दी दोनों की शादी हो जाती है और दोनों परिवार बहुत खुश होते हैं। रघुवीर और सुप्रिया दोनों हनीमून चले जाते हैं और कुछ ही महीनों में रघुवीर और सुप्रिया की एक प्यारी सी बेबी होती है। दोनों बहुत खुश होते हैं। दोस्तों, सुप्रिया और रघुवीर का प्यार किस्मत में था और इन दोनों का प्यार आज भी उतना ही है। दर्शकों, यदि आपको मेरा ये प्रयास और मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मुझे इसी तरह की वीडियो बनाने के लिए प्रेरित और मोटिवेट करने के लिए मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और साथ ही साथ इसी तरह की अन्य वीडियोज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियोज की अपडेट जल्द से जल्द पाने के लिए घंटे के बटन को जरूर दबा दें ताकि लेटेस्ट वीडियोज की अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल सके। दर्शकों, फिर मिलेंगे इसी तरह की लेटेस्ट वीडियोज के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे कृष्णा।